अगर फ्रेंड्स आपके पास टेक्नो का स्पार्क 10 प्रो है तो इस वीडियो के अंदर मैं आज आपको बताने वाला हूं इस फोन के top 65 plus tips and tricks और कुछ अमेजिंग Hidden Features जिनका यूज करके आप इस फोन को और भी यूनिक बना सकते हो और भी ऑसम तरीके से यूज कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स इस फोन के Hidden Features के बारे में जानते हैं और कुछ आपको tips and tricks देंगे जिनका मदद से आप इस फोन को और भी बढ़िया बना पाओगे और भी अच्छे से यूज कर पाओगे। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। इस फोन में फ्रेंड्स आपको साइड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। इसकी मदद से आप कॉल को आंसर कर सकते हो। जैसे फिंगरप्रिंट को टच करेंगे आपकी कॉल आंसर हो जाएगी। इस फीचर को चालू करने के लिए आपको फोन की सेटिंग में जाना है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सिक्योरिटी का एक ऑप्शन। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो फिंगरप्रिंट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब आपका जो भी स्क्रीन लॉक है वो आपको लगाना होगा। यहाँ इस ऑप्शन पर जब आप सेलेक्ट करते हैं तो एक्सेप्ट कॉल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसको ऑन करने के बाद अब आप इसको ऑन कर देंगे तो फिंगरप्रिंट को टच कराएंगे, आपकी कॉल आंसर हो जाएगी। फिंगरप्रिंट की मदद से ही आप अपनी कॉल को भी रिकॉर्ड करा सकते हो, जो कि आपको यहीं पर देखने को मिल जाता है कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर। इस फीचर को ऑन करने के बाद आपके फोन पे आप कभी भी किसी की कॉल रिकॉर्ड करना है तो फिंगरप्रिंट को टच कर देंगे, कॉल होते मतलब जिससे बात हो रही होगी तो उसी टाइम उस नंबर की कॉल रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगी। इस फोन की स्क्रीन को आप डबल टैप करके लॉक कर सकते हो, डबल टैप करके ही स्क्रीन को ऑन कर सकते हो। इस फीचर को चालू करने के लिए फोन की सेटिंग में चले जाइए, यहाँ से स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको देखने को मिलेगा स्पेशल फंक्शन, यहाँ क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके देखने को मिल जाता है माइक्रो इंटेलिजेंस, यहाँ क्लिक करना है। अब आपको टैपिंग बैक का एक ऑप्शन मिल जाता है। जब आप इस पर क्लिक करके इसको ऑन कर देंगे तो आप स्क्रीन को डबल टैप करके ऑन कर पाएंगे और डबल टैप करके ऑफ कर पाएंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको इस फोन के अंदर टैपिंग बैक का भी फीचर मिल जाता है। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्मार्ट टच फीचर देखने को मिल जाते हैं, जो कि लॉक स्क्रीन होने पर आप उनको कंट्रोल कर सकते हो। जैसे कि लॉक स्क्रीन होगी आपकी, आप कैमरा ऐप को ओपन कर पाओगे डायरेक्टली, सी टाइप करेंगे कैमरा ओपन हो जाएगा। आप इसी तरह से बहुत सारे अपने ऐप्स को भी ऐड कर सकते हो होम स्क्रीन पर, जो कि लॉक स्क्रीन होने पर ही वो डायरेक्टली आपके एक्सेस हो जाएंगे। तो चलिए उनको कैसे सेट करना है इस वीडियो के अंदर जानते हैं। सबसे पहले जाएंगे फोन की सेटिंग में, यहाँ देखने को मिलेगा आपको स्पेशल फंक्शन, इस पर क्लिक करके आपको स्क्रॉल डाउन करना है। माइक्रो इंटेलिजेंस पर क्लिक करके आपको यहाँ देखने को मिल जाता है क्विक स्टार्ट, इस पर क्लिक करके पहले इस फीचर को ऑन कीजिए। तो यहाँ पे आपको अलग अलग कैटेगरी देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि सी टाइप करने पे कैमरा ऐप्स ओपन हो जाता है। इसी तरीके से एम को टाइप करेंगे आपका यूट्यूब म्यूजिक प्ले हो जाएगा, यहाँ पे म्यूजिक जो रहेगा वो प्ले कर सकते हैं। डब्ल्यू पे आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जैसे कि आपने इसको ऑन किया, जब आप इस साइड क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो भी ऐप्स को ऐड करना चाहते हो तो उसको लगा सकते हो। जिसके आपको स्टार्ट ऐप पर क्लिक करना होता है तो जो भी आपका फेवरेट ऐप्स रहता है जिसका आप ज्यादा यूज करते हैं उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि क्रोम का आप ज्यादा यूज करते हैं तो क्रोम को सेलेक्ट कीजिए। अपने एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको बता दिया, अपने हिसाब से जो भी आप रखना चाहें पूरा ऐप रख सकते हैं। अब चलिए आपको बताते हैं लॉक स्क्रीन पर किस तरह से काम करेंगे। जैसे कि हमने डब्ल्यू के लिए सेलेक्ट किया था क्रोम ब्राउजर, जैसे हम लॉक स्क्रीन पर डब्ल्यू को टाइप करेंगे हमारा क्रोम ब्राउजर डायरेक्टली एक्सेस हो जाएगा। तो इस तरह से हम किसी भी ऐप्स को एक्सेस कर सकते हैं लॉक स्क्रीन पर ही। तो यहाँ पे और भी आपको ऐसे फीचर देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि बी स्वाइप करने पे आप क्या रखना चाहते हो, इसी तरीके से एन डब्ल्यू ओ ये सब ऑप्शन रहेंगे, जो भी आपको अच्छा लगे उसके हिसाब से आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। यहीं पर एक और फीचर मिलता है, जैसे कि आप ऐप्स को तो लगा ही सकते हो, इसके अलावा आप और भी चीजों को ऐड कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे टॉगल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे वाईफाई, ब्लूटूथ, फ्लैश लाइट, अपना मोबाइल डेटा, एयरप्लेन मोड और यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब जैसे फीचर्स को ऐड कर सकते हो। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप लॉक स्क्रीन पे ही गाने को प्ले कर सकते हो, गाने को नेक्स्ट कर सकते हो, गाने को पुश भी कर सकते हो। ये सभी फीचर्स भी मिल जाते हैं जो कि आप स्मार्ट स्क्रीन में आपके काम आते हैं। तो इसको भी आप चालू कर सकते हैं। इसके लिए आपको फोन की सेटिंग में जाके आपको स्पेशल फंक्शन पर क्लिक करना होगा। फिर से स्क्रॉल डाउन करके माइक्रो इंटेलिजेंस पर क्लिक कीजिए। म्यूजिक जेस्चर पर आने के बाद इस फीचर को ऑन कर लेना है। अब लॉक स्क्रीन में गाने को प्ले करने के लिए वन फिंगर से डाउन करना होगा, आपका गाना प्ले हो जाएगा। अगर गाने को स्टॉप करना चाहते हो तो इस तरह से वन फिंगर से आप करेंगे, गाना स्टॉप हो जाएगा। गाने को अगर नेक्स्ट करना है तो इस तरह से क्लिक करके गाने को नेक्स्ट कर सकते हैं। इस तरह से क्लिक करने पे गाने को प्रीव्यू कर पाएंगे। इसके अलावा आपको बहुत सारे कंट्रोल लॉक स्क्रीन पर ही देखने को मिल जाते हैं जो कि आप यहाँ आके कर सकते हो। तो चलिए यहाँ से एक स्टेप और वापस आते हैं और फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। फ्लिप म्यूट का ऑप्शन मिल जाएगा। जब आप इसको ऑन कर देंगे तो आपके नंबर पर कोई भी नंबर से कॉल वगैरह आती है, आप उसको म्यूट करना चाहते हो तो फोन को फ्लिप कर दीजिए, आपकी वो कॉल म्यूट हो जाएगी। वैसे तो वॉल्यूम अप एंड डाउन बटन को प्रेस कराकर भी कॉल को म्यूट कर सकते हो, बट यहाँ फ्लिप म्यूट का भी ऑप्शन मिल जाता है जिसके मदद से भी आप अपनी कॉल को म्यूट करा सकते हो। एक स्टेप आप वापस आने के बाद आपको राइज टू ईयर का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपका ये कॉल आपकी स्मार्ट कॉल सेटिंग में काम आता है। तो इसको ऑन करने के लिए पहले तो यहाँ से ऑन कर लीजिए। अब चलिए आपको बताते हैं किस तरह से काम करता है। आपके नंबर पर जैसे कि किसी भी नंबर से कॉल आती है तो आप अपनी स्क्रीन को टच करके उस कॉल को आंसर करते हो। अगर आपने ये फीचर को ऑन कर लिया तो अब से आपको ये करने की जरूरत नहीं है। डायरेक्टली क्या करना है, आपको कॉल आ रही है आपके फोन पर तो आप अपने फोन को डायरेक्टली कान के ओर ले जाइए, कॉल वो ऑटोमेटिकली आपकी आंसर हो जाएगी। अब आपको एक स्टेप और वापस आना है। यहाँ पे आपको और भी ऐसे अमेजिंग फीचर्स मिल जाएंगे जैसे कि लिफ्ट टू बैक। इस फीचर को ऑन करने के बाद आपकी फोन की जो स्क्रीन रहती है वो ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी जैसे आप अपने फोन को पिकअप करेंगे। तो चलिए जानते हैं किस तरह से काम करेगा। जैसे कि स्क्रीन ऑफ आपका फोन टेबल पर रखा हुआ है, जैसे आप इसको पिकअप करेंगे स्क्रीन इसकी ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी। जैसे कि अभी आपने देखा, इस तरह से आप इस फीचर का यहाँ से यूज कर सकते हैं। एक स्टेप और वापस आइए, यहाँ पे आपको answering call with a gesture का फीचर मिल जाएगा, इसको आप ऑन कर लीजिए। ये भी आपकी आपकी स्मार्ट कॉल में काम आता है। जैसे कि आपके फोन में कोई भी कॉल वगैरह आती है, आप अपने फोन को विदाउट टच के उस कॉल को आंसर कर सकते हो, चाहे तो उसको रिजेक्ट भी कर सकते हो। जिसके लिए क्या करना है, आपको पहले ये फीचर ऑन करना है। कॉल को आंसर करने के लिए टू फिंगर दिखाएंगे, कॉल आंसर हो जाएगी। अगर कॉल को कट करना है तो आपको फाइव इस तरह से पाम दिखाना है तो आपकी वो कॉल रिजेक्ट हो जाएगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स इस फीचर को आप यहाँ से ऑन करके इसका यूज कर सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर आपको चालू नहीं है तो यहाँ आइए, स्क्रीनशॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस फीचर को ऑन कर लीजिए। अब आप थ्री फिंगर से डाउन करके इस फोन में स्क्रीनशॉट को बना पाएंगे। वैसे तो फोन आपको इस फोन में और भी फीचर मिल जाते हैं स्क्रीनशॉट लेने के, तो चलिए उनके बारे में और बताते हैं। फोन का वॉल्यूम डाउन बटन एंड आपका जो पावर बटन है दोनों को एक साथ प्रेस करेंगे आप, तब इस फोन में स्क्रीनशॉट को बना पाएंगे। अगर चाहें तो इस फोन में आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट को भी ले सकते हैं, जिसके लिए आपको दोनों बटन एक साथ प्रेस करना है या फिर थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट लेना है। इस आइकन पर फिर क्लिक करना होगा। ये जितना लॉन्ग हो सकता है ऑटोमेटिकली हो जाएगा। अगर चाहें तो अपने हिसाब से इसको स्क्रॉल करके आप लॉन्ग कर सकते हैं। सेव करने के लिए इस डन के आइकन पर पहले क्लिक करना होगा आपको और इस आइकन पर क्लिक करके इसको सेव कर सकते हैं। चाहे तो बाद में आप इसको क्रॉप कर सकते हैं, ये आपके हाथ में है कितना आप क्रॉप करके इसको रखना चाहते हैं। इसके लिए सेव करने के लिए यहाँ आइकन पर क्लिक करके इसको सेव करा पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्प्लिट स्क्रीन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। मतलब एक ही स्क्रीन पे अगर दो ऐप्स को आप एक साथ यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जिसके लिए पहले किसी एक ऐप्स को ओपन कीजिए, यहाँ रीसेट बटन को प्रेस करके आपको यहाँ क्लिक करना होगा।
स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन देखिएगा, यहाँ क्लिक कर लीजिए। अब आप नीचे की ओर किस ऐप्स को ओपन करना चाहते हैं स्प्लिट स्क्रीन में, वो आप ऑन करा सकते हैं। तो जैसे कि हम फेसबुक के साथ क्रोम ब्राउजर का यूज करना है तो पहले इसको ऑन करेंगे, यहाँ क्लिक करके पहले इसको स्प्लिट स्क्रीन में ले आएंगे। तो नीचे की ओर जो भी ऐप्स आपके ओपन है उनको आप इस तरह से ऑन करा सकते हैं। दो ऐप्स को एक साथ आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो भी ऐप्स एक्सेस करना है अब आप अपने सामने है वो अब जिस भी को भी आप एक्सेस करना है वो कर पाएंगे। इस तरह से किसी एक ऐप्स को ज़्यादा एरिया में ला सकते हैं, चाहे तो इसको आप क्लोज भी कर सकते हैं, जिसके लिए आप इस तरह से क्लिक करेंगे तो ये क्लोज भी एक ऐप्स हो जाता है। इस फोन के जो रिसेंट ऐप्स को बटन प्रेस करते हैं तो ऐप के जो ऐप्स को यहाँ पे देखने को मिलते हैं उनका कंटेंट आपको यहाँ दिखाई देता है। चाहे तो इस कंटेंट को भी आप हाइड कर सकते हैं, जिसके लिए आप इस आइकन पर क्लिक करके ब्लर पर क्लिक करना है। अब इसका जो भी कंटेंट रहेगा वो हाइड रहेगा, अब इसको आप एक्सेस नहीं कर पाओगे। तो किसी भी ऐप्स का अगर आपको कंटेंट हाइड करना है तो रिसेंट बटन को प्रेस करके इस आइकन पर क्लिक करके आपको ब्लर पर क्लिक करना रहता है, तो आपका कोई भी कंटेंट यहाँ पे शो नहीं होगा। जब आप इस फोन के रिसेंट बटन को प्रेस करते हैं तो यहाँ पे आपको सभी ऐप्स देखने को मिल जाते हैं जो भी रिसेंटली आपने यूज किए होते हैं। अब यहाँ पर क्लियर बटन जब क्लिक करते हैं तो सभी ऐप्स क्लोज हो जाते हैं। चाहे तो किसी भी ऐप्स को आप लॉक भी कर सकते हो, जो कि आपने लॉक किया होगा वो क्लोज नहीं होगा। तो इसलिए आप यहाँ लॉक आइकन पर क्लिक कर लीजिए, जो भी ऐप्स आपने लॉक किए होंगे वो क्लोज नहीं होंगे, बाकी सभी ऐप्स आपके ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाया करेंगे। तो यहाँ पे आप अपने ऐप्स को जो भी लॉक्स आप करना चाहते हो वो कर सकते हो, उसका कॉन्टेंट आपका यहाँ से क्लियर नहीं होगा। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको बाय डिफॉल्ट ऐप लॉक का फीचर देखने को मिल जाता है, जिसको लगाने के लिए आपको फोन मास्टर एप्लीकेशन देखने को मिलेगा फोन के अंदर ही। तो आप फोन मास्टर एप्लीकेशन को सर्च करके ओपन कीजिए। इसका इंटरफेस इस तरह से देखने के बाद आपको देखने को मिलेगा। तो स्क्रॉल डाउन करके नीचे की ओर आ जाइए, आपको यहाँ देखने को मिलेगा ऐप लॉक। इस पर क्लिक करके आप कोई भी प्राइवेसी पासवर्ड बना सकते हैं जो भी ऐप लॉक के लिए रखना चाहते हैं। और यहाँ पे बनाने के बाद आप जो भी ऐप्स को लॉक करना है यहाँ पे आके कर सकते हो। इसको अपने हिसाब से ये भी सेट कर सकते हैं कि आपको फिंगरप्रिंट से अनलॉक करना है या फिर फेस से अनलॉक करना है। तो इसलिए आप सेटिंग आइकन पर जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर फेस से अनलॉक करना है तो इस फीचर को ऑन कर सकते हैं। फिंगरप्रिंट का भी ऑप्शन आपको यहीं पे मिल जाएगा। तो अपने हिसाब से जिसको भी आप रखना चाहते हैं वो आके आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर ऐप्स को हाइड करना है, फोटो एंड वीडियो को हाइड करना है, तो यहाँ पे आपको वॉल्ट का फीचर मिलेगा। इस पर क्लिक करके आप एक्सेस कोड बना सकते हैं, जिसके बाद आपको फोटो या वीडियो कुछ भी हाइड करना है तो यहाँ से आप कर पाओगे। वैसे डिटेल्स में मैंने अलग अलग वीडियो बना रखी है, अगर आप जानना चाहते हो कैसे ऐप्स को हाइड कर सकते हैं, कैसे फोटो एंड वीडियो को हाइड कर सकते हैं, कि इस फोन में कैसे ऐप लॉक लगाना है, तो आपको सब कुछ वीडियो इसी चैनल पर मिलेंगी। आप प्लेलिस्ट चेकआउट कर सकते हो। आपको उसके अगर वीडियो देखना है तो आपको आई बटन पर उसका लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं किस किस तरह से आपको फोन में आपको फीचर मिल जाते हैं। इस फोन के अंदर आपको रैम मैनेजमेंट का ऑप्शन देखने को मिलता है, मतलब जितनी जीबी का इस फोन का रैम है उतनी जीबी तक और भी आप एक्सपेंड कर सकते हो। तो आपको इसके लिए करना है तो आपको जाना होगा फोन की सेटिंग में। आपको सेटिंग में आने के बाद देखने को मिलेगा माई फोन। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा आपका मेमोरी रैम सेक्शन। यहाँ पे आप जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको सेट वर्चुअल रैम का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो कितनी जीबी का आप रैम इस फोन के अंदर बढ़ा सकते हैं वो ऑप्शन मिल जाएगा। अगर एट जीबी बढ़ाना तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको फोन रीस्टार्ट करना पड़ेगा। तो जितनी जीबी का आपका फोन का रैम है उतनी जीबी और भी एक्सपेंड इस फोन के अंदर आप कर सकते हो। इस फोन पे कोई भी कॉल्स वगैरह आती है तो आपको जो कॉल बैकग्राउंड दिखाई देता है आप उस बैकग्राउंड को बदल सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो नए नए बैकग्राउंड, और चाहे तो किसी भी गैलरी में से फोटो को भी सेट कर सकते हो, जिसके लिए आपको डायलर में पहले जाना होगा।
यहाँ सेटिंग आइकन पर क्लिक करके देखने को मिलेगा माई वीडियो शो। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ टर्म्स एंड कंडीशन के लिए अलाउ करना होगा और यहाँ पे आपको प्लस के आइकन पर जाना है। तो यहाँ पे आप गैलरी को भी उठा सकते हैं, गैलरी में से किसी भी वीडियो को उठा सकते हैं, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी कुछ इस तरह से। कॉल आएगी तो अब आपको इस तरह से वीडियो देखने को ये मिल जाएगी। अगर कोई भी वीडियो वगैरह आपके फोन के अंदर पड़ा हुआ तो यहाँ पे आप डायरेक्टली उस बैकग्राउंड के लिए सेट कर सकते हैं, जो कि कॉल आने पे आपको वो शो होगा। तो आपको डाउनलोड करना है तो आप प्लस के आइकन पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, थीम में से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आगे आप अपने हिसाब से इसको रख पाएंगे। अगर आप इस फोन के अंदर ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन करना चाहते हैं तो वो भी फीचर मिल जाता है, जिसके लिए आपको डायलर में ही आना होगा या ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर मिल जाएगा। इसको ऑन करने के बाद इस फोन के अंदर आप ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन करा सकते हैं। आपके नंबर पे कॉल आए और आपको पता चले फ्लैश लाइट से, तो आप इस फीचर को ऑन कर लीजिए। आपके फ़ोन पे आपसे कोई कॉल वगैरह आएगी तो इस फोन आपके फ़ोन में जो फ्लैश बैक फ्लैश लाइट है वो आपकी ब्लिंक होगी जब भी कोई कॉल वगैरह आती है। तो यहाँ पे आप इस फीचर को भी ऑन कर सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्क्रीन जेस्चर काफी अच्छे अच्छे देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि वन फिंगर से डाउन करूंगा मैं तो यहाँ पे डायरेक्टली मेरा यूट्यूब ओपन हो जाता है और वन फिंगर से आप करने पे आपके सभी ऐप्स ओपन हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं और अपने फेवरेट ऐप्स को भी आप रख सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इसको कैसे सेट करना होगा। तो स्क्रीन पर टैप एंड होल्ड कीजिए इस तरह से वन फिंगर से, यहाँ डेस्कटॉप सेटिंग दिखेगा, यहाँ आ जाना है। जेस्चर पर क्लिक करके आपको यहाँ पे अलग अलग तरह के जेस्चर मिल जाएंगे। जैसे कि स्लाइड अप पर आपके ऑल ऐप सेलेक्टेड है, तो यहाँ क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह की लिस्ट देखने को मिलेगी। इनके अलावा आप रिप्लेस कर सकते हैं नोटिफिकेशन बार के लिए और क्विक सर्च के लिए, voice search, language setting, hidden apps के लिए और स्टार्ट ऐप्स पर जब आप क्लिक करेंगे तो भी कोई भी अपने फेवरेट ऐप्स के लिए, तो यहाँ पे जो भी ऐप्स आपको लगाना है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने सेटिंग के लिए सेलेक्ट किया है, अब मैं इसको ओके कर देता हूँ। अब वन फिंगर से मैं जब अप करूंगा यहाँ पे डायरेक्टली मेरी फोन की जो सेटिंग है वो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे किसी भी ऐप्स को या फिर जो भी आपका फेवरेट रहता हो उसको आप ऐड कर सकते हो। तो उसको ऐड करने के लिए वन फिंगर से डाउन करना होगा अपनी स्क्रीन पर, वन फिंगर से टैप एंड होल्ड करना होगा और यहाँ डेस्कटॉप सेटिंग पे जाने के बाद जेस्चर पे जाना है और जो भी आप जिस हिसाब से रखना चाहते हो वो सेलेक्ट कर सकते हो। जहाँ पे आपको बहुत सारे जेस्चर मिलेंगे, जैसे कि स्लाइड अप टू फिंगर, मतलब टू फिंगर इस तरह से आप करेंगे तो क्या रखना चाहते हैं वो सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्टार्ट ऐप पे जाएंगे, यहाँ पे जो भी आपको ऐप्स फेवरेट रहता हो उसको आप लगा सकते हो। जो भी ऐप्स आपका रहता हो, ज़्यादा एक्सेस करते हैं हम जिस भी ऐप्स का, तो वो रख सकते हैं। तो स्लाइड डाउन, डाउन से है, लेफ्ट से है, pinch in and pinch out, ये सब ऑप्शन आएंगे। यहाँ पे आपको क्लॉक्स का भी ऑप्शन मिलेगा, मतलब इस तरह से अपना फिंगर रखेंगे और इस तरह से रोटेट करेंगे तभी आपका कोई भी ऐप्स एक्सेस हो जाएगा। तो बहुत सारे फीचर्स मिल जाएंगे जो कि आप यहाँ पे देख के अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। जो आपकी होम स्क्रीन है, यहाँ पे जब पेज को आप चेंज करते हो तो कोई भी इफेक्ट्स वगैरह आपको नहीं देखने को मिलता। चाहे तो आप यहाँ पे कोई भी इफेक्ट्स को ऐड कर सकते हैं जो कि चेंज होने पर आपकी पेज चेंज होगा तो एक अच्छा सा आपको यहाँ पे फील दिखेगा। तो इसको आपको ऐड करना तो स्क्रीन पर टैप एंड होल्ड करना होगा या डेस्कटॉप सेटिंग पर जाना होगा। अब आपको यहाँ देखने को मिलेगा पेज इफेक्ट्स, इस पर क्लिक करके आपको अलग-अलग इफेक्ट्स देखने को मिल जाएंगे। तो जो भी आपको सेलेक्ट करना है उसको सेलेक्ट कीजिए। इस तरह से आप पेज को चेंज करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। जो आपके ऐप्स आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पे जो कलर आपको देखने को मिल रहा है व्हाइट कलर का, ये अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो आपका जो भी फेवरेट कलर रहता हो या फिर आप जिस कलर को रखना चाहें इस टाइप का वो रख सकते हैं। इसके लिए आपको स्क्रीन पर टैप एंड होल्ड करना होगा या सेटिंग पे जाना है, डेस्कटॉप सेटिंग पे, और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है टेक्स्ट कलर, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे ऑटो सेलेक्ट कर सकते हैं, व्हाइट ब्लैक कर सकते हैं। कस्टम पर क्लिक करके कोई भी फेवरेट ऐप्स यहाँ पे कलर उठा सकते हैं। तो जो भी आपको कलर लगाना है उसको आप रख लीजिए। जो भी आपके हिडन ऐप्स है उनको एक्सेस करने के लिए आप हिडन ऐप्स पर क्लिक करके इनको एक्सेस कर सकते हो यहीं से डायरेक्टली। और वैसे तो होम स्क्रीन पर आने के बाद टू फिंगर से आप करेंगे तो आपके जो भी हिडन ऐप्स होंगे वो यहाँ पे आप देख पाएंगे। तो जो भी आपने सेलेक्ट किया वो आपका आ जाएगा और यहाँ पे पासवर्ड को डाल के आप अपने अपने hidden apps, photo and video को एक्सेस कर सकते हो। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्मार्ट पैनल देखने को मिलता है, जो कि कुछ इस तरह से आप इनको एक्सेस कर सकते हो। तो यहाँ पे कुछ फेवरेट ऐप्स को आप लगा सकते हो, यहाँ पे कुछ कंट्रोल को भी ऐड कर सकते हो। जैसे कि पहला फीचर मिलेगा कुछ इस तरह से, दूसरा स्कैनर मिलेगा, तीसरा आपको यहाँ पे आपका स्क्रीन लॉक का ऑप्शन मिल जाता है, स्क्रीन शॉट का, स्क्रीन रिकॉर्डिंग जैसे बहुत सारे फीचर मिल जाते हैं। तो जो भी आप फेवरेट ऐप्स को यहाँ लगाना चाहें उसको लगा सकते हो, कहीं से भी उनको एक्सेस कर सकते हैं। तो उसको आपको रिप्लेस वगैरह करना है तो इस पेंसिल आइकन पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐप्स देखने को मिल जाएंगे। और इस साइड आपके ये टूल रहते हैं, इनको भी आप रिप्लेस कर सकते हो, जिसके लिए आप टूल पर क्लिक करके किसी भी ऐप्स को यहाँ से जो भी आपके टूल्स हैं इनको रिमूव कर सकते हो और यहाँ से किसी भी दूसरे आपके टूल को ऐड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ से ऐड कर पाओगे। ऐप्स को ऐड करने के लिए सिंपल यहाँ क्लिक करना है और जो भी ऐप्स ऐड करना है इस साइड उस पर क्लिक कर लीजिए, वो ऐड आपका हो जाएगा। इस तरह से डन करने के बाद इनमें से किसी को भी आप एक्सेस करना चाहते हैं कहीं पर भी तो डायरेक्टली कुछ इस तरह से क्लिक करा के आप इसको फ्लोटिंग विंडो में ला सकते हो। तो यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो में आ जाता है, तो इसको आप पॉपअप में भी कर सकते हो, जो कि कुछ इस तरह से क्लिक करना होगा आपका, ये पॉपअप में चला जाएगा। आप डायरेक्टली देख सकते हैं कुछ इस तरह से पॉपअप देखने को मिलेगा। इसको फिर से क्लिक करके इसको फुल स्क्रीन में ला सकते हैं। और भी रिसाइज करना है तो यहाँ क्लिक कर लीजिए, आपका स्क्रीन में फुल में आ जाएगा। इसको क्लोज करना चाहते हो तो डायरेक्टली यहाँ से क्लोज तो हो ही जाता है, वो आपको ऑप्शन मिल ही जाएगा। तो जो भी आपको डायरेक्ट एक्सेस करने किसी भी ऐप्स को वो यहाँ पे आप रख सकते हैं और डायरेक्टली वो आपका पॉपअप में ओपन होगा। तो ये काफी यूनिक फीचर लग जा, हो जाता है इस फोन का, जो कि काफी यूजफुल भी है। अगर फ्रेंड्स आपको ये इसके अलावा कोई और भी फीचर अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट करके जरूर से बताएं आपको कौन सा फीचर इस फोन का बेस्ट लगा, ये जरूर से आपको ध्यान रखना है और मुझे कमेंट करके जरूर से बताएं, जिससे कि मैं आपको आगे और ऐसे ही फीचरों के बारे में बताऊं जो कि इस फोन से ऐसे रिलेटेड आपको देखने को मिले। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको सोशल टर्बो का काफी अमेजिंग फीचर देखने को मिल जाता है, जिससे रिलेटेड आपके व्हाट्सएप में बहुत सारे फीचर ऐड हो जाएंगे। तो चलिए जानते हैं वो किस तरह से काम आता है, क्या क्या फीचर आपको नए नए देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले फोन की सेटिंग में जाइए, यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके आपको जाना है स्पेशल फंक्शन पर और यहाँ पे आने के बाद सोशल टर्बो यहाँ देखने को मिल जाएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपका फोन का जो व्हाट्सएप है वो इंस्टॉल होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या क्या फीचर मिलेंगे चलिए जानते हैं। पहला फीचर रहता है वॉइस चेंजर। इस पर क्लिक करके आप किसी की भी कॉल को यहाँ पे जो कॉल चल रही होगी व्हाट्सएप पर उसमें आप अपनी वॉइस को चेंज करके बात कर सकते हैं। जैसे कि आप किसी के साथ चीट वगैरह करना चाहते हैं तो यहाँ इस फीचर को आप यूज कर सकते हैं, काफी यूजफुल फीचर ये हो जाता है। वीडियो ब्यूटी का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके आपको ये ऑन कर लेना है। आपकी वीडियो कॉल होगी जब भी व्हाट्सएप से, तो जो भी आपकी वीडियो रहेगी वो एकदम ब्यूटी होकर आपकी ऑन हो जाएगी और उधर आप वीडियो ब्यूटी को ऑन करके यूज कर सकते हैं। और वॉइस रिकॉर्ड का फीचर काफी अच्छा मिल जाता है, किसी की भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं वॉइस कॉल को, जो कि आपकी व्हाट्सएप कॉल रिकॉर्ड होगी। अगर चाहते हो रिकॉर्ड करना तो इस पर क्लिक करके इस फीचर को ऑन कर लीजिए, आपकी सभी कॉल रिकॉर्ड होना व्हाट्सएप की स्टार्ट हो जाएंगी, जो कि काफी यूनिक फीचर है, वो भी इनबिल्ट इस फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। पीक मोड का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप इसको पीक मोड में ला सकते हैं। पीक मोड होता क्या है, आपका ये कुछ इस तरह से ओपन होगा कोई भी मैसेज वगैरह, तो यहाँ पे आप पॉपअप की तरह उसे डाल पाएंगे, तो कहीं भी किसी टाइम आप उसको रिप्लाई कर सकते हैं।
स्टिकर मेकर पर क्लिक करके आप अपने फेस का स्टिकर बना सकते हैं, जो कि कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे। ये कोई भी स्टिकर वगैरह आपने बनाया और व्हाट्सएप आप उसका यूज़ करना चाहते हैं तो सिंपल यहाँ आके किसी फोटो वगैरह को सेलेक्ट कर लीजिए या फिर अपने कैमरे से किसी फोटो को क्लिक कीजिए और इस टाइप के स्टिकर को बना के किसी को सेंड आप कर सकते हो। जब भी कोई आपका फ्रेंड वगैरह पूछता है भाई कैसे बनाए, तो बना सक, बता सकते हो कि आप अपना फ़ोन यूज़ करते हैं वो है टेक्नो का, जिसमें ऐसे एडवांस फीचर आपको मिल जाएंगे। तो आपके फ़ोन में ऐसा नहीं होने वाला, सिर्फ मेरे ही फ़ोन में होता है, तो ये आप उसको बता सकते हैं। फ्लैश लाइट नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, इसको ऑन करने पे आपके व्हाट्सअप वगैरह पर कोई भी नोटिफिकेशन आएगी तो आपकी फ़ोन की फ्लैश लाइट ऑन होगी। इस तरह से आप इसके बाद से भी ये जान सकते हैं। व्हाट्सअप क्लीन का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके अपने व्हाट्सअप का जो भी डेटा रहेगा, जैसे कि फोटोज, वीडियो एंड डॉक्यूमेंट वगैरह रहेंगे, उनको आप क्लीन वगैरह कर सकते हो। ऐसे चेकआउट कर सकते हो कितने डेटा आपका किस में जा रहा है, तो यहाँ पे आप ये भी चेक कर पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स किसी भी ऐप्स को अगर आप फ्लोटिंग विंडो में लाना चाहते हैं तो आप आसानी से आप ला सकते हैं। उसको लाने के लिए पहले आपको ये फीचर ऑन करना होगा। तो फोन की सेटिंग में जाके आपको फिर से स्पेशल फंक्शन पर क्लिक करना है। यहाँ आपको मल्टी विंडो का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और इस फीचर को ऑन कर लेना है। अब किसी भी ऐप्स को आप फ्लोटिंग विंडो में लाना चाहते हो तो पहले किसी भी एक ऐप्स को ओपन कीजिए, थ्री फिंगर लीजिए और इस तरह से अप कर दीजिए, आपका फ्लोटिंग विंडो में ऑन हो जाएगा। आप इसको पॉपअप में कर सकते हो, कुछ इस तरह से आपको साइड डाल देना तो आपका ये पॉपअप में भी चला जाएगा। तो यह है ना काफ़ी यूनिक फीचर, तो आप इसको अभी आप यहाँ से आके यूज कर सकते हैं। यूनिक फीचर है, काफी एडवांस भी है। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको किस मोड इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको किड्स मोड का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इस फोन में किड्स मोड मिलता है, उसको ऑन करने के बाद आप अपने फोन को काफी अच्छी तरह से सेव भी कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको फोन की सेटिंग में जाकर स्क्रॉल डाउन करना है, स्पेशल फंक्शन पे आ जाना होगा। किड्स मोड पर क्लिक करके आपको ये यहाँ पे यूज किड्स मोड पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप किड्स मोड के लिए किस किस ऐप्स को यहाँ पे परमिशन दे सकते हैं वो ऑन कर लीजिए। अब जैसे कि गैलरी के लिए परमिशन देना है तो गैलरी को ऑन करना है, जो भी ऐप्स की परमिशन आप देना चाहते हैं उसको ऑन कर लीजिए। और यहाँ पे आपको ऑन करने के बाद बैक बटन को प्रेस करना है। अब यहाँ पे जो भी ऐप्स आपने सेलेक्ट किए हैं वही ऐप्स एक्सेस होंगे, बाकी सभी ऐप्स ऑटोमेटिकली क्लोज होंगे। इस तरह से आपको क्लिक करना है, आपका किड्स मोड ऑन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी स्क्रीन है तो वो थोड़ी येलो टाइप हो गई है, तो यहाँ पे किड्स वगैरह को देख सकते हैं। यहाँ पे टाइमर आपको दो घंटे का लगा हुआ है, दो घंटे के बाद ये ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। तो यहाँ पे जो भी ऐप्स आपने सेलेक्ट किए हैं वही ऐप्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगे, बाकी कोई भी ऐप्स में आपकी कोई भी गड़बड़ी यहाँ पर नहीं होगी अगर आप किड्स मोड का ऑन करते हैं। तो ये आपके बच्चों के काम आने वाला है, जैसे बच्चों को आप फोन वगैरह यूज कराते हैं तो यहाँ पे किड्स मोड का ऑन करा के आप इसका यूज कर सकते हैं, उसको दे सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको गेम मोड का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। इसको काफी अच्छे से आप कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि गेम खेलते समय आपको किस किस तरह की कॉल आना चाहिए या मैसेज किस टाइप के आना चाहिए, वो सब अपने हिसाब से आप कस्टमाइज कर सकते हैं। तो उसको सेटिंग करने के लिए आपको फोन की सेटिंग में जाके स्पेशल फंक्शन में जाना है, यहाँ पे आपको गेम मोड मिल जाएगा। यहाँ क्लिक करके आप इसको ऑन करके बहुत सारी सेटिंग को कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं मैसेज किस टाइप के आना चाहिए वो आप सेट कर सकते हैं, नोटिफिकेशन आना चाहिए या नहीं उसको भी आप हाइड कर सकते हैं। इस तरह से मैसेज आते हैं तो आप उनको दिखाना चाहते हो नहीं, ये सब ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे आप ग्राफिक वगैरह सेटिंग कर सकते हैं, यहाँ पर क्लिक करके जो भी ग्राफिक आप अपने रखना चाहते हैं वो सब आप रख पाएंगे, बहुत सारे ऑप्शन रहेंगे तो इनको अच्छे से आप कस्टमाइज कर पाएंगे। जिसके एडिट सेटिंग पर क्लिक करके आप ये भी सेट कर सकते हैं, ब्राइटनेस आपकी ऑटोमेटिक होना चाहिए या फिर नहीं, ये सब सेट कर सकते हैं। फ्लोटिंग विंडो में आपका यहाँ पे मैसेज वगैरह शो होना चाहिए किस किस टाइप का, वो भी ऑन कर सकते हो। तो ये सब ऑप्शन रहेंगे जो कि गेम मोड में आके अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं।
अगर आप चाहते हो इस फोन के अंदर डुअल ऐप्स को बनाना तो यहीं पर आके आपको ट्विन ऐप ट्विन का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ क्लिक करके जिस भी ऐप्स का आप इस फोन के अंदर डुअल ऐप बना सकते हो वो अवेलेबल हो जाएगा। तो जिसका बनाना है यहाँ के ऑन कर लीजिए, उसका डुअल ऐप्स बन जाता है। वीडियो असिस्टेंट का एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आके इसको ऑन करना है। अब आप यहाँ से इनको ऑन कर लेंगे तो जो भी वीडियो को आप व्यू करेंगे तो उसका जो कॉन्टेंट रहेगा वो काफ़ी हाई क्वालिटी में आपको देखने को मिलेगा। ये जो भी पिक्चर्स रहेंगी वो एकदम विविड क्वालिटी में मिलेंगी, आपको अच्छी क्वालिटी उसकी देखने को मिलेगी, मतलब ब्राइटी आप यहाँ पे वीडियो को देख सकते हो, कलरफुल वीडियो आपको वो देखने को मिल जाएगी। थोड़ा सा वापस आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है पीक मोड, प्री प्रूफ मिलेगा। यहाँ पे क्लिक करके आप इसको ये ऑन करना है। ऑन करेंगे तो आप किस टाइप की स्क्रीन को अपना यहाँ पे जो ब्राइटनेस है उसको शो कराना चाहते हैं वो आप यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। अब ऐसा होता है जैसे कि कहीं भी आप कहीं भी ट्रैवल वगैरह कर रहे हैं और यहाँ पे आप चाहते हो कि बराबर वाला आपकी स्क्रीन को नहीं देख पाए तो आप यहाँ पे पी प्रूफ का यूज़ कर सकते हैं। तो आपकी स्क्रीन उसी एरिया में ज़्यादा अच्छे से होगी जो भी आपने सेलेक्ट की हुई है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा फीचर हो जाता है, तो आप इसका यहाँ पे आके यूज कर सकते हैं। इसको एग्जिट करने के लिए यहाँ बटन देखेगा, यहाँ क्लिक करके इसको एग्जिट भी आप कर पाएंगे। इस फोन में फ्रेंड्स आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलते हैं। चाहे तो इन्हें हाइड करके इस फोन में जैसे नेविगेशन को सेट कर सकते हैं या फिर बटनों का डायरेक्शन चेंज करना तो आप उसको भी बदल सकते हैं, जिसके लिए आपको फोन की सेटिंग में जाना है और यहाँ से स्क्रॉल डाउन करने के बाद सिस्टम पर देखने को मिलेगा ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ देखने के बाद सिस्टम नेविगेशन देखिएगा, यहाँ क्लिक करके आप जैसे नेविगेशन सेट करना है तो यहाँ क्लिक कर लीजिए, आपके जैसे नेविगेशन सेट हो जाते हैं, बटन हाइड हो जाते हैं। अगर बटन का डायरेक्शन आप बदलना चाहते हो तो थ्री बटन नेविगेशन को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे मोर सेटिंग पे जाने के बाद आप डायरेक्शन यहाँ पे आके बदल सकते हो। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको वन हैंडेड मोड का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। उसको ऑन करने के लिए अपने कंट्रोल पैनल को ओपन कीजिए, यहाँ थ्री डॉट पर आपको क्लिक करके एडिट शॉर्टकट स्विच पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मोर कंट्रोल देखने को मिलेगा, इनमें ही आपको देखने को मिल जाता है वन हैंड। इसको आपको इस तरह से ऊपर की ओर ऐड करने कर लेना होगा। अब बैक बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे वन हैंड मोड आपका आ जाता है। अब किसी भी स्क्रीन को आप वन हैंड मोड पर लाना चाहते हैं, जैसे कि हम क्रोम ब्राउजर का यूज कर रहे हैं, यहाँ पे आप वन हैंड मोड का यूज करना चाहते हैं तो इस तरह से अपने कंट्रोल पैनल को ओपन कीजिए, वन हैंड मोड पर क्लिक कर दीजिए। आपका फोन का जो स्क्रीन है वो वन हैंडेड पर आ जाता है। अब इसको एक हाथ से बहुत आसानी से आप यूज कर सकते हैं। अगर चाहे तो इसको डायरेक्शन का बदलना तो आप वो भी बदल सकते हैं। इस तरह से क्लिक करेंगे तो आपका लेफ्ट हैंड साइड हो जाएगा, या क्लिक करेंगे तो आपका राइट हैंड साइड। अगर इसको क्लोज करना चाहते हो तो यहाँ क्लिक कर लीजिए, आपका ये क्लोज भी हो जाएगा। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको थेफ्ट अलर्ट का एक अच्छा सिक्योरिटी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि काफी यूजफुल भी है। अब जैसे कि आप अपने फोन को कभी पार्टी वगैरह में चार्जिंग के लिए प्लग इन करते हैं और आपका फोन आप कभी भी ऐसा होता है कि फोन को भूल जाते हैं और यहाँ पे छोड़ के चले जाते हैं, तो इस फोन में क्या हुआ, थेफ्ट अलर्ट की मदद से जैसे आपका फोन का चार्जर प्लग इन होगा, मतलब तो वो तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसे प्लग आउट होगा वैसे आपके फोन के अंदर से एक अलार्म आना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी मदद से आप अपने फोन को बहुत अच्छे से चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आपके फोन में अलार्म जब शुरू होगा वो जब तक अलार्म चलता रहता है जब तक आप अपने फोन का स्क्रीन लॉक नहीं डाल देते। तो इसको ऑन करने के लिए आपको आपका जो कंट्रोल पैनल है वो ओपन करना होगा, थ्री डॉट पर जाना होगा और यहाँ एडिट शॉर्टकट स्विच पर क्लिक करना होगा। नीचे की ओर आपको मोर कंट्रोल में देखने को मिलेगा थेफ्ट अलर्ट, जिसको आपको ऊपर की ओर पहले ऐड कर लेना है। अब इसकी मदद से आप इसकी सेटिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है, आप ईयरफोन को अनप्लग करेंगे तब भी यही आपका काम आने वाला है। तो यहाँ से ओपन करने के बाद इसकी आप सेटिंग करने के लिए इसके ऊपर टैप एंड होल्ड कीजिए। टैप एंड होल्ड करते ही आप यहाँ पर आ जाएंगे थेफ्ट अलर्ट की सेटिंग में। तो इस फीचर को ऑन करके आपको इनेबल पर क्लिक करना है।
जो स्क्रीन लॉक आपका बना हुआ है वो आपको लगा देना है। इस फीचर को भी ऑन कर लेना है। आप दोनों ही फीचर आपके जब काम आएंगे, जैसे ही चार्जिंग का आपका फोन निकलेगा वैसे फोन के अंदर अलार्म होना शुरू हो जाएगा और यही आपका ईयरफोन पे काम करेगा। तो ईयरफोन जैसी प्लग इन होगी कोई दिक्कत नहीं, प्लग आउट होगी वैसे ही आपके फोन पर अलर्ट आना शुरू हो जाता है। और ये अलर्ट काफ़ी हाई अलर्ट है। आपका ये स्क्रीन का लॉक है वो जब तक आप नहीं डालेंगे तब तक फ़ोन स्विच ऑफ नहीं कर सकते, ना ही फ़ोन को आप ऑन कर मतलब कोई भी आकर ऑफ कर लेते हैं तब भी फ़ोन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। ऑन होते ही फिर से ही आपके फ़ोन के अंदर अलर्ट होना शुरू हो जाता है। तो ये सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी लगी मुझे टेक्नो की। अगर आपके पास ये डिवाइस है तो आप इसका यूज जरूर से कर सकते हैं। इस फोन की स्क्रीन पर आपको 19 हर्ट्ज का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जिसको आप ऑटोमेटिकली सेलेक्ट रख सकते हैं या तो चाहे अपने हिसाब से भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो उसको सेट करने के लिए आपको फोन की सेटिंग में जाना है और यहाँ पे आने के बाद डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ से स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको देखने को मिल जाता है स्क्रीन रिफ्रेश रेट, यहाँ क्लिक करना है। 16 हर्ट्ज के लिए आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, 19 के लिए आप यहाँ क्लिक करके कर सकते हो। वैसे ऑटो पे सेलेक्ट रहेगा तो जहाँ पे जरूरत रहेगी वहाँ पे 19 हर्ट्ज काम करेगा, या 16 हर्ट्ज की जरूरत रहेगी वहाँ पे वो 16 हर्ट्ज के लिए काम करेगा। इस फोन की स्क्रीन का जो टेम्परेचर है इसको आप कूल एंड वार्म कर सकते हो, जो भी आप अपने हिसाब से रखना चाहें उसको सेट कर सकते हैं, जिसके लिए फोन की सेटिंग में जाके स्क्रॉल डाउन करके डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस ऑप्शन पे चले जाइए। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है कलर टेम्परेचर। इस पर क्लिक करके कितना टेम्परेचर आप वार्म रखना चाहते हैं या फिर कूल रखना चाहते हैं वो ऑप्शन रहेगा। तो ये काफ़ी अच्छा कस्टमाइजेशन हो जाता है अगर स्क्रीन को आप वार्म कलर में देखना चाहते हैं। तो यहाँ पे बैक बटन को प्रेस करने के बाद और भी ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि अल्ट्रा टच। इस पर क्लिक करने के बाद आप अपने फ़ोन की जो स्क्रीन टच है उसको और भी ज़्यादा हाई रख सकते हैं, जिसके लिए स्वाइप स्पीड पर क्लिक करना है और यहाँ अल्ट्रा फास्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। इसको सेलेक्ट करेंगे तो आपकी स्क्रीन काफ़ी अल्ट्रा फास्ट यहाँ पे हो जाएगी, इसको आप ये ऑन रख सकते हैं। यहाँ पे मोशन का भी ऑप्शन मिलता है, जो कि आप फास्ट सेलेक्ट कर देंगे तो आपके फ़ोन की जो मोशन है वो काफ़ी फास्ट तो होंगे और यहाँ पे आपकी जो हैंग प्रॉब्लम जैसी सॉल्यूशन आप प्रॉब्लम देखने को मिलती होगी उसका सॉल्यूशन भी आपको यहीं से मिलेगा। तो यहाँ पे आपको फास्ट कर लेना है तो स्क्रीन आपकी काफ़ी फास्ट हो जाएगी, तो अच्छे से आप इसका यूज़ भी कर पाएंगे। फॉन्ट साइज को चेंज करना है तो यहाँ पे फॉन्ट साइज पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे अलग अलग फॉन्ट्स का आपको ऑप्शन मिलेंगे, जो भी जैसे आपका फॉन्ट बढ़ाना चाहते हैं बढ़ा लीजिए, कम करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। बैक बटन को प्रेस करने के बाद आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि स्क्रीन रोटेट। अगर स्क्रीन को ऑटो रोटेट करना चाहते हैं तो इस फीचर को ऑन करके स्क्रीन को रोटेट कर पाएंगे। अब किसी टाइम आप स्क्रीन को रोटेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करके आप आपको देखने को मिलेगा add text on lock screen. इस पर क्लिक करके आप लॉक स्क्रीन के लिए कोई भी मैसेज वगैरह डाल सकते हैं, जो कि यहाँ आके डालना है और आप लॉक स्क्रीन करेंगे तो यहाँ पे ये मैसेज आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोबारा से ट्राई करते हैं, तो यहाँ पे अब आप देख सकते हो ये मैसेज जो आपने डाला था वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आके अपने इस मैसेज वगैरह को डाल सकते हैं, जो कि लॉक स्क्रीन होगी तभी आपको ये देखने को मिल जाएगा। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको ऐप पिनिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपको ऐप किसी को कोई भी ऐप वगैरह उसको पिन करना है तो उसको फोन की सेटिंग में जाइए या सिक्योरिटी ऑप्शन पर क्लिक करके स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको एडवांस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा।
ऐप पिनिंग पर क्लिक करके आप इस फीचर को ऑन कर लीजिए एंड ओके कीजिए। आप किसी भी ऐप्स को आप पिन करना चाहते हो तो सिंपल रीसेट बटन को प्रेस करना है, जिस ऐप्स को पिन करना है उस पर इस तरह से क्लिक करना होगा। या पिन का ऑप्शन देखेगा, ये इस पर क्लिक कर लीजिए। अब आपकी स्क्रीन यहाँ पे पिन हो जाएगी, इसको आप बैक नहीं कर सकते। बैक करने के लिए पहले तो आपको दोनों बटन एक साथ इस तरह से प्रेस करने होंगे और जो आपका स्क्रीन है, स्क्रीन लॉक है, वो डाल के आप इसको यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे जैसे कि कोई फ़ोन वगैरह आपका यूज़ करने के लिए बोलता है, मांगता है, बोलेगा कि भाई मुझे कॉल लगाना, तो यहाँ पे ऐप पिन का आप यूज़ कर सकते हैं। तो कॉल के अलावा कुछ काम और नहीं कर सकता, सिर्फ आपका जो डायलर है वही ओपन रहेगा, बाकी वो क्लोज करेगा तो आपका जो स्क्रीन लॉक है वो मांगेगा फोन, तभी आप उसको अनलॉक करके यूज कर पाओगे बाद में। तो ये ऐप पिनिंग आपके काम आने वाला है। आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको इन फीचरों के बारे में जान के काफी अच्छा लगा होगा, वीडियो भी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.